नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आज की बात करेंगे वीडियो पर Hindi Vyakaran का। ये दोस्तों बारहवां पार्ट है और इसके पहले पार्ट हमने कंप्लीट कर लिए हैं, तो यहाँ पर बेल आइकन पे आपके पिछले वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों Hindi Vyakaran के आपके सिलेबस के अनुसार यहाँ पर बात करेंगे और एग्जाम में बार-बार पूछे जाने वाले प्रश्न पर यहाँ पर लेकर आए हैं जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं दोस्तों। तो आइए यहाँ पर देखिए, पूरा जानकारी आपको बता देते हैं हम क्या-क्या चीज़ें आप देखने वाले हैं। काल देखने वाले हैं आज का समय, जैसे वर्तमान काल, भूतकाल हो गया आपका, और भूतकाल के कितने भेद होते हैं, समान काल कितने भेद होते हैं, इनके सारी चीज़ें हम, भविष्य काल क्या हो गया, ठीक है, इनके सारी डिटेल जानने के साथ साथ हम महत्वपूर्ण प्रश्नों की डिस्कस करेंगे। यहाँ 25 प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का और पूरा डिटेल के साथ जानेंगे। तो आइए पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों काल। ठीक है, काल की बात करें कि जब क्रिया का, जब क्रिया समय का बोध कराती है उसे काल कहते हैं। काल शब्द का अर्थ होता है समय। Hindi में काल तीन प्रकार के होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल होता है। भूतकाल में जब क्रिया बीते हुए समय का बोध कराती है उसे भूतकाल कहते हैं, ये सभी लोग जानते हैं, इतना तो सभी लोग जानते होंगे। अब बात आती है ज्ञान की कि भूतकाल के छह भेद होते हैं। अगर एग्जाम में यहाँ तक प्रश्न पूछ लिया जाता है भूतकाल के कितने भेद होते हैं, तो छह भेद होते हैं, ये आपको याद करना है। पहला कौन होता है? सामान्य, आसन्न, पूर्ण, अपूर्ण, संदिग्ध और आपका हेतु हेतु मद। ये आपके छह भेद होते हैं भूतकाल के। अब चलते हैं, आपकी ये सारी डिटेल पूरा है, आप पीडीएफ फाइल भी आप टेलीग्राम ग्रुप में, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। ठीक है, ये इनका पूरा डिटेल के साथ दिया गया है। अब सेकंड की बात करेंगे हम वर्तमान काल की। क्रिया का वह रूप जो वर्तमान का समय का बोध कराती है उसे वर्तमान कहते हैं। वर्तमान काल के चार भेद होते हैं। ठीक है, भूतकाल के कितने थे आपके? छह भेद थे, और वर्तमान के कितने आपके? चार भेद हैं। कौन से? समान, अपूर्ण, संदिग्ध और आपका अज्ञात, ये चार भेद आते हैं। तो ये पूरा डिटेल के साथ दिया गया है, तो आप पीडीएफ फाइल मिल जाएगी तो आप लोग देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये रहा आपका। चलिए अब चलते हैं आपके क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। बहुत ही प्रश्न लाजवाब प्रश्न है और उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्न का आप भी आंसर देंगे स्कोर कार्ड द्वारा। पहला प्रश्न है, क्रिया जब समय का ज्ञान कराती है उसे क्या कहते हैं? जब कोई क्रिया समय का ज्ञान करा दे तो उसे क्या कहेंगे? कारक कहेंगे, समास कहेंगे, काल कहेंगे, कोई नहीं। तो अभी तो हमने परिभाषा देखा था कि जब क्रिया समय का ज्ञान कराती है तो उसे क्या कहते हैं? आपका काल कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, काल शब्द का अर्थ क्या होता है? मैंने ये भी बताया आपका कि काल शब्द का क्या अर्थ होता है। काल शब्द का अर्थ आपका समय होता है, ना कि मृत्यु होगा, ना दोनों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो काल समय का क्या होता है अर्थ? समय ही होता है। अगला प्रश्न आइए देखते हैं, Hindi में काल कितने प्रकार के होते हैं? तो मैंने ये भी आप लोगों को बताया कि Hindi में काल कितने प्रकार के होते हैं। तो Hindi में काल तीन प्रकार के होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, जब क्रिया बीते हुए समय का ज्ञान कराती है उसे कहते हैं। जब कोई भी क्रिया बीते हुए समय का ज्ञान करा दे, यानी कि पिछला रिमाइंड अगर कराती है, याद कराती है, तो क्या है? अगर पिछला रिमाइंड करते हैं तो आपका क्या कहलाता है? वर्तमान काल, भविष्य काल, भूतकाल, कोई नहीं। तो पिछला जो भी रिमाइंड अगर करते हैं आप लोग तो वह आपके भूतकाल में चला जाता है। ठीक है, भूतकाल यानी कि बीता हुआ काल या बीता हुआ समय, क्योंकि काल का अर्थ होता है समय। अगला प्रश्न आइए देखते हैं, भूतकाल के कितने भेद होते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। अभी हमने यहाँ पे बात किया था, देखिए आपके भूतकाल के कितने भेद होते हैं, भूतकाल के छह भेद होते हैं, मैंने बताया था, बताया था, याद करिए, पहले डिटेल से बता दिया गया था दोस्तों। तो भूतकाल के छह भेद होते हैं। यही प्रश्न दोस्तों आपके शिक्षक भर्ती में बहुत बार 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 दोस्तों पूछे जा रहे हैं और इन्हीं से इर्द गिर्द प्रश्न पूछे जाते हैं। भूतकाल का भेद कौन सा है? अब यहाँ पे देखिए भूतकाल और वर्तमान काल के चार भेद मैंने बताए थे आप लोगों को, ठीक है, वर्तमान काल के चार भेद मैंने बताए थे। तो भूतकाल का अब यहाँ पे डिफरेंस भी पूछ लिया जाता है, तो प्रश्न यहाँ पे फंसने की बारी आती है। तो इसका राइट आंसर आइए जान लेते हैं कि भूतकाल का भेद है। देखिए आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, सामान्य भूतकाल, तो ये सभी अगर ऑप्शन दिया है तो यहाँ पे ज़्यादातर क्लिक करना सही होगा, ये आपको याद रखना है। नब्बे परसेंट यहाँ पे सभी वाले प्रश्न सही होते हैं इस कंडीशन पर। भूतकाल के भेद आपके आसन्न भूतकाल है, समान भूतकाल है और पूर्ण भूतकाल है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ स्क्रीन पर, और अगला प्रश्न आ चुका है, पूजा घर गई वाक्य में कौन सा भूतकाल होगा? पूजा क्या है? घर गई। अब इसमें आपको भूतकाल बताना है, सं-, संदिग्ध है आपका इसमें, अपूर्ण भूतकाल है, समान भूतकाल है या हेतु हेतु मद भूतकाल है। तो चलिए इसका राइट आंसर जान लेते हैं। अगर आप लोगों को पता हो तो हमें कमेंट बॉक्स द्वारा जरूर आप लोग बता सकते हैं। तो पूजा घर गई वाक्य में कौन सा भूतकाल होगा? इसमें आपका सामान्य भूतकाल होगा। ठीक है, पूजा घर गई, इसमें कोई भी ना संदिग्ध है ना ही अपूर्ण भूतकाल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, अपूर्ण भूतकाल कौन सा वाक्य में है? अपूर्ण भूतकाल। अब देखिए अपूर्ण भूतकाल, देखिए पीडीएफ फाइल मैंने जो आपको सेंड की है टेलीग्राम ग्रुप पर, वहां आप लोग देख सकते हैं फ्री में बिल्कुल, या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे नीचे मिल जाएगी, ज्वाइन कीजिए और पीडीएफ फाइल भी आपको फ्री में विथ डिटेल के साथ मिल जाएगी।
प्रश्न यह है दोस्तों, अपूर्ण भूतकाल कौन से वाक्य में है? बहुत अच्छा प्रश्न है जो अपूर्ण भूतकाल बताना है। तो अशोक पुस्तक पढ़ता था, मनोज पुस्तक पढ़ रहा था, महेश ने पुस्तक पढ़ी है, कोई भी नहीं। तो अपूर्ण भूतकाल कौन सा हो जाएगा आपका? मनोज पुस्तक पढ़ रहा था। ठीक है, मनोज पुस्तक पढ़ रहा था, ये भी, ये आपका अपूर्ण भूतकाल के श्रेणी में आ जाएगा, अपूर्ण भूतकाल के भेद में आएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्रिया के साथ था, थी, थे लगा देते हैं तो कौन सा काल बन जाता है? बचपन से पढ़ते आ रहे हैं दोस्तों, जो बचपन में पढ़ाई पढ़ी है बस उसी को रिमाइंड कर लेना है, आपकी व्याकरण कंठस्थ हो गई, क्योंकि आपने टेंथ में, नाइन्थ टेंथ में, इलेवेंथ ट्वेल्थ में आपने व्याकरण पढ़ी है दोस्तों, बस वही व्याकरण यहाँ पे भी पूछी जाती है। तो क्रिया के साथ था, थी लगा देने से कौन सा काल बन जाता है? सभी लोग यहाँ पे कमेंट करके बताएंगे, हर भाई बहन बताएंगे, हर गृहिणी, हर शिक्षक बंधु जिसका सपना है अध्यापक बनना, शिक्षक बनना, जरूर कमेंट द्वारा बताएं इसका आंसर क्या होगा। देखिए, जब था, थी, थे लगा हो तो वह पूर्ण भूतकाल कहलाता है। ये आपको कंठस्थ कर लेना, याद कर लेना। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हेतु हेतु मद भूतकाल का उदाहरण क्या है? ठीक है, आपने हेतु हेतु मद भूतकाल एक उदाहरण है, भेद है आपका भूतकाल का, तो इसका उदाहरण क्या होता है? उदाहरण बताइए, कैसे पहचानेंगे? अनुष्का खाना बना रही होगी, यदि महेश पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता, तेजस्विनी गाना गाती थी, राधा घर गई है। तो राधा घर गई है तो हो नहीं सकता, क्योंकि पिछला यह आपके देख सकते हैं एक प्रश्न हमने किया था। तो हेतु हेतु मध्य भूतकाल का उदाहरण क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आपका? यदि महेश पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता, हेतु हेतु मध्य भूतकाल ऐसे आपके एग्जाम्पल कहलाते हैं। कौन सा हो जाएगा? यदि महेश पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता, यह हेतु हेतु मध्य भूतकाल का एग्जाम्पल हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों। विनोद पत्र लिखता होगा, विनोद क्या करता है? पत्र लिखता होगा, तो वाक्य में कौन सा काल होगा? संदिग्ध भूतकाल होगा, संदिग्ध वर्तमान काल होगा, संभावित भविष्यत काल होगा या समान वर्तमान काल होगा। तो विनोद पत्र लिखता होगा, समझिएगा अर्थ, विनोद पत्र लिखता होगा यानी कि हम बस संदिग्ध है, अभी लिखता होगा, तो यहाँ पे संदिग्ध वर्तमान काल आ जाएगा आपका। चलिए अगला प्रश्न आइए देखते हैं। आज्ञार्थ वर्तमान काल का उदाहरण है। देखिए आज्ञार्थ एक वर्तमान काल का भेद है आज्ञार्थ, ठीक है, और इसका आज्ञा जो उदाहरण क्या है, एग्जाम्पल आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप पढ़िए। आज्ञार्थ मतलब क्या होता है? आप पढ़िए, तो आज्ञार्थ वर्तमान कहलाएगा। आप पढ़िए मतलब वर्तमान हो गया, प्रेजेंट टाइम हो गया, आप पढ़ रहे हैं ना, तो वही तो बोल रहे हैं आप पढ़िए, मैं इधर जा रहा हूँ, आप पढ़िए, मतलब ये क्या हो गया, एक आज्ञार्थ वर्तमान काल हो जाएगा आपका।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्रिया का वह रूप जो आने वाले समय का ज्ञान करवाती है उसे कहते हैं। क्रिया का वह रूप जो आपके आने वाले समय का ज्ञान करवाती हो उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसे ही आपका भविष्यत काल कहते हैं। क्या है? भविष्य काल वही कहलाती है जो क्रिया का वह रूप जो आने वाले समय का ज्ञान करवाती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम तीनों काल यानी कि तीनों कालों को लेकर यहाँ पे प्रश्न लेकर आए हैं। जो भी आपका एक से दो प्रश्न आना है यहीं से आना है, ये भी आपको कंठस्थ कर लेना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि भारत प्रतियोगिता में भाग लेगा। भारत क्या करेगा? प्रतियोगिता में भाग लेगा। वाक्य में कौन सा काल है भैया? चलिए बताइए कमेंट द्वारा, कमेंट करें फटाफट कि भारत प्रतियोगिता में भाग लेगा, वाक्य में कौन सा काल है? तो सही बात है, समान भविष्यत काल है। भविष्य काल में का भेद है आपका समान, तो समान भविष्यत काल भारत प्रतियोगिता में भाग लेगा, यानी भविष्य अभी लिया नहीं है, ना वो ले रहा है, ना वो प्रतियोगिता में अभी शामिल हुआ है, भाग लेगा आगे चलकर भविष्य में, भविष्य काल की बात की गई है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। सरिता गाना गाती थी, वाक्य में कौन सा काल होगा? सरिता क्या है? गाना गाती थी, जहां पर था थी थे आ जाए तो कौन सा काल होता है? सभी लोग कमेंट के बताएं। तो पूर्ण भूतकाल कहलाता है आपका। चलिए अगला प्रश्न आइए देखते हैं। वीडियो आपको लाइक भी करते जाना दोस्तों साथ साथ में। प्रियंका ने पुस्तक पढ़ी है। प्रियंका ने क्या है? पुस्तक पढ़ी है। वाक्य में कौन सा काल है? प्रियंका ने पुस्तक पढ़ी है। प्रियंका ने क्या पुस्तक को पढ़ी है। अब आप समझिएगा, पढ़ी यानी कि उसको पढ़कर निकल गई है। जैसे आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा, पिछला क्वेश्चन जैसे बोलता हूँ आपने क्वेश्चन पढ़ लिया है, तो वैसे ही यहाँ पर भी है, प्रियंका ने पुस्तक पढ़ी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आसन्न भूतकाल आ जाएगा। पढ़ी है मतलब आसन्न में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला प्रश्न है। बिंटू स्कूल जा रही है, क्या है? बिंटू स्कूल जा रही है, वाक्य में कौन सा काल होगा? बिंटू क्या स्कूल जा रही है? तो सभी लोग जानते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट कर दें फटाफट। अपूर्ण वर्तमान काल होगा। स्कूल जा रही है अभी, मतलब चल रही है रास्ते पर, अपूर्ण वर्तमान काल कहलाएगा। स्कूल जा रही है। अगला प्रश्न, क्रिया के साथ रहा रही रहे लगा देते हैं तो क्या होता है? अगर क्रिया, कोई भी क्रिया है उसके साथ रहा रही रहे लगा दे तो क्या बन जाएगा भैया? कौन सा काल बनेगा? अपूर्ण भूतकाल, समान भविष्यत काल, अपूर्ण वर्तमान काल, समान वर्तमान काल। किसी भी काल में किसी भी शब्द में अगर रहा रही रही अगर आपको मिलता है वह कौन सा काल कहलाता है? तो वह आपका राइट आंसर। चलिए कमेंट करके बताएं इसका क्या होगा।
तो आपका अपूर्ण वर्तमान काल कहलाएगा। अगला प्रश्न आइए देखते हैं, क्रिया के व्यापार की समाप्ति समान रूप से बहुत समय पहले हुई हो उसे क्या कहते हैं? क्रिया के व्यापार की जो समाप्ति है समान रूप से बहुत समय पहले हुई हो उसे क्या कहते हैं? तो उसे आपको पूर्ण भूतकाल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, क्रिया के साथ एगा एगी एगे लगा देते हैं। अगर कोई भी क्रिया है उसके साथ एगा एगी एगे लगा देते हैं तो कौन सा काल बन जाएगा? एगा एगी एगे लगा देने से, ठीक है, एगा एगी और एगे लगा देने से कौन सा काल बन जाएगा? तो यहाँ पर आपका समान भविष्यत काल बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अपूर्ण भूत का उदाहरण है। अपूर्ण भूत ये आपको क्या है, भूतकाल का एक भेद है अपूर्ण भूत, और इसका उदाहरण हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा हमें कमेंट द्वारा जरूर बताएँ। तो बालक सो रहा था, बालक सो रहा था, ये आपके अपूर्ण भूतकाल का एग्जाम्पल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हेतु हेतु मदभूत का उदाहरण है। हेतु हेतु मदभूत का उदाहरण क्या है? अब आपने एक एक क्वेश्चन इससे हमने कर चुका है दोस्तों, ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि हेतु हेतु मदभूत का उदाहरण कैसे पहचानते हैं। कैसे पहचानते भैया? तुम आते तो मेरा काम बन जाता, तुम आते तब मेरा काम बन जाता, तो ये आपके हेतु हेतु मदभूत काल का उदाहरण कहला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? वर्तमान काल में क्रिया बताना है, तो चलिए ये देखते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में जाइए, उसने मिठाई खा ली थी, जहाँ पर था थी थे आ जाए तो भूतकाल होता है, ये आपका होगा नहीं। सेकंड ऑप्शन पे चलते हैं, मैं तुम्हें पत्र लिख रहा हूँ, हाँ ये बिल्कुल सही बात है, ये आपका क्रिया वर्तमान काल में आएगा। अचानक विद्युत आपूर्ति भंग हो गई, ये आपका नहीं आएगा। आज वे आने वाले थे, आज वे आने वाले थे, था थी थे आ जाए, ये भी आपका भूतकाल में जाता है। तो क्रिया वर्तमान काल में आपका सेकंड ऑप्शन है, मैं तुम्हें पत्र लिखता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान वर्तमान काल का उदाहरण क्या है? समान वर्तमान काल का आपको एग्जाम्पल बताना है दोस्तों, तो क्या हो जाएगा? वह कलकत्ता जाता है, समान वर्तमान कहला जाएगा, वह क्या है? कलकत्ता जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संदिग्ध वर्तमान काल का उदाहरण है। संदिग्ध जो संदिग्ध वर्तमान काल का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? जहां पर आपका संदिग्ध हो, तो संदिग्ध यहाँ पर कहाँ है कि मैं पढ़ रहा होऊंगा, यानी कि स्वयं उसे पता नहीं कि मैं क्या कर रहा हूँगा, मैं पढ़ रहा हूँगा, यानी संदिग्ध वाली बात हो गई। तो यहाँ पर क्या संदिग्ध वर्तमान काल हो जाएगा।
एक और आपको एडवांस में एक क्वेश्चन और कराए देते हैं कि गायें दूध देती हैं, ये किस प्रकार का वाक्य है? गायें क्या है, दूध देती हैं, तो किस प्रकार का वाक्य कहलाएगा? तो ये आपके वर्तमान काल कहलाएगा, समान, जो कि सत्य है। गायें दूध देती हैं वर्तमान काल कहलाएगा, वो भी समान वर्तमान काल जो कि आपका सत्य है। तो ये रहे दोस्तों आपके आज के काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिएगा, लाइक वाला बटन जरूर दबा दीजिएगा और हो सके तो दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। जैसे मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास, ठीक है, वोकल is a vocal, सभी लोग समझते हैं वोकल यानी कि हमारा ये देश का चैनल है, राष्ट्रहित में चैनल है, शिक्षा जगत का चैनल है। तो यहाँ पर आप जा सकते हैं, Jaiswal Coaching Center जाएंगे तो आपको यहाँ पे subscribe करने के साथ बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन हो आपको मिलता रहेगा, जो भी अपडेट होगी आप तक पहुँचता रहेगा। साथ ही साथ प्लेलिस्ट में जाएंगे, सभी प्रकार के सभी ऑल सब्जेक्ट के आपकी वीडियो मिल जाएंगे, यानी एक ही छत के नीचे सब कुछ आपको मिल रहा है। तो भैया किसी दूसरे छत या मकान बनाने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और परिवार के साथ सारी खुशियां बांटते रहिए, चारों तरफ खुशियां बांटिए, यही हम मनोकामना करते हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद साथियों।